तो स्वागत है जोस्तों आप सभी का फिर से हमारे डियो चैनल सिविल गुरुजी में मैं कॉर्परेट ट्रेनर फजल उर्हमान इंजिनियर्स आज जो हमारा टॉपिक है वो है कि बिलिंग इंजिनियर्स को जो सवाल किये जाते हैं इंटर्व्यूस में उसके बारे में आज हम डिसकस करने वाले है सबसे पहले हम लोग experience-based questions के बारे में समझेंगे और उसके बार technical questions के तरफ हम लोग आगे बढ़ने वाले हैं तो अगर आप भी इंटर्व्यू देने जाने वाले हो as a billing engineer या फिर civil engineering में किसी भी post में तो ये questions आपके लिए बहुत जादा काम में आने वाले है तो चलिए हमारा ये वीडियो बिना किसी तरफ कवक्जाए कि ये शुरू करते है So इंजिनियर सबसे पहले जब आप इंटर्व्यू में जाते हो तो सबसे पहला सवाल आपसे ये होता है कि आपने से पहले वाली जॉब में billing engineering से related क्या सीखा जो होता है what you have learned from your past jobs that you related to billing engineering कि आपने ऐसी कौन सी जॉब किया है कि आप billing engineer ही थे आप आपके resume में सारी चीज़े detail में दी गई होती है आपने लिखा हुआ होता है कि मैंने as a billing engineer काम कर लिया है लेकिन फिर भी वो आपसे ये सवाल इसलिए पूछते है क्योंकि उन्हें जानना होता है वो आपके जवाब से आपकी personality को पहचानना चाते है तो जैसे उन्होंने ये पूछा कि what you have learned from your past job that related to billing engineering अंसर देना है कि sir मैंने जो चीखा पिछली जॉब में वो मैंने सीखा work ethics सीखा उसी के साथ साथ मैंने technical parts में बहुत सारी चीज सीखी जैसे accounting skills की बिल्को prepare करना सीखा उसका payment सीखा performing estimation and quantity सीखा detail में auditor से कैसे बात करना है उसी के साथ उसे कैसे explain करना है सारी चीज सीखा मैंने ये सीखा कि किसी भी बिल को deadline work दिया गया मुझे एकदम मेरा strict जो है वो schedule है working का कि मुझे इस वक्त में particular वक्त में मुझे complete करना है अपना बिल तो उसे कैसे complete करना है मुझे site के ओपर जाकर मुझे कैसी चीजों को control करना है westage को कैसे control करना है ये सारी बाते आपको बतानी होगी उन्हें तब उन्हें लगेगा कि हाँ इसने इसके पहले billing engineer काम कर के आया है मैंने self discipline सीखा है मैंने खुद को improved किया है previous job से बहुत ज़्यादा कुछ मैंने सीख के आया हूँ तो इसके बाद वो बोलेगे कि आपके लिए दूसरा question उनके रेडी रहेगा आप लोगों के लिए कि what was the toughest challenge you ever faced कि आपने सबसे tough challenge क्या faced किया है तो आप लोगों को अपना एक कोई भी experience उनके साथ share करना होगा example देता हूँ मैं आप लोगों कि आपको कैसा picture उनके सामने paint करनी है एक example की सबसे पहले आप कहोगे कि sir जैसे कि मैरे site के उपर मैंने excavation करवाना था हम लोगों ने उसमें एक जो था item को include नहीं किया था नहीं सोचा था कि हमें उसकी जरुवत पड़ेगी जो था pump कि हमें excavation मैं पता नहीं था कि excavation pit में जो है उसकी कभी जरुवत पड़ेगी लेकिन कुछ ऐसा हुआ कि बारिश होई या फिर जब मैंने excavation करवाया वहाँ पर automatically जो है वहाँ पर पानी जो है वो भर गया अब मैं footing तो उस पानी में करवा सकता था नहीं तो अब मुझे pump बुलाना पड़ा जो कि मेरे tender में item include नहीं था तो इसलिए मुझे ये दूसरा additional item include करना पड़ा मैंने उसे include किस तरह करवाया मैं AE के पास गया जो assistant engineer थे हमारे government के उनसे मैंने बात कि उन्हें समझाया ये सारे topic को और उनसे add करवाया उनसे permission ली तो इस तरीके से आप लोग उसमें और बहुत सारी चीज़े add कर सकते हो तो आप लोगों को दूसरी तरह से इसमें और भी experience अपना share करना है जैसे कि price escalation ये एक बहुत important चीज़ है अगर आप इसके बारे में अपनी interview में बात करोगे खुद से तो उन्हें लगने लगेगा कि ये एक experience billing engineer है price escalation का भी मैंने experience किया हुआ है कि उसमें किस तरीके से मुझे अपने bill बनाने होते है सबसे पहले तो आप लोगों ये बताना है कि price escalation के लिए आप एक story paint कर दीजे कैसी story paint करना है आप लोगों को आपको कहना है सर जो मैं पिछले project में काम कर रहा था उसमें price escalate हो गया था किस वज़े से? fuel के वज़े से किसी भी तरीके से हो सकता है cement के वज़े से हो सकता है sand के वज़े से, aggregate के वज़े से लेकिन आप fuel कही है किसी भी चीज़ से आप relate करवा सकते है जो आपके साथ site पे हुआ हो मैं एक example ले रहा हो कि fuel जो है fuel exceed कर गया 80 कुछ rupees से हमने सोचा था लेकिन tender में 80 कुछ rupees था लेकिन आप वो 101 पहुच चुका है 100 पहुच चुका है तो उससे जो है price escalate हो गया price escalate होने के बाद मुझे जो है उसमें price escalation करवाना पड़ा एक example दूँ मैं आप लोगों आयोद्या में जो राम मंदिर बन रहा है उसका tender अगर आप लोग पड़ोगे तो उसमें clearly दिया हुआ है कि किसी भी चीज का price escalation मानियन नहीं होगा सिर्फ petrol का होगा अगर cement बढ़ता है तो भी price escalation का पैसा नहीं मिलने वाला है sand किसी भी चीज का नहीं सिर्फ petrol का मिलेगा petrol का भी कब जब petrol plus या minus 5 रूपीज हो मतलब 5 रूपे से ज़ादा बड़े या 5 रूपे से कम हो तब ही price escalation होगा उसके under होता है तो भी नहीं होगा तो इस तरीके से सबसे पहले work order पढ़ना tender पढ़ना बहुत ज़ादा important रहता है तो ये सारी चीज जब आप उनके सामने share करोगे तो उन्हें समझ में आ जाएगा कि ये बहुत experienced billing engineer है और ये हमारी company के लिए काफी ज़ादा फाइदा कर सकता है सबसे ज़ादा आप लोग को interview में अपने बारे में बताना है उन्हें आप से question answer नहीं करना होता है वो आपके अंदर कितना talent है आपने कितना काम किया हुआ आपको कितना पता है इसके बारे में पता करनी के लिए questions पूछते हैं वो तो उसी तरीके से आपके जवाब होने चाहिए हा या ना में नहीं कोई एक चीज में नहीं एक पूरी story में और उस story में अपने experience शेर कीजिए ताकि उन्हें पता चली कि आप एक experienced engineer हो अगर आप site engineer, senior engineer, quantity surveyor, billing engineer, planning engineer, designing engineer किसी भी work में company की demand की skills सीखना चाते है तो आप अपने life के सरिफ 10 minute दीजिए 911-001234 number पर call कीजिए अपने career से related problems share करिए और पूछे कि कैसे construction operating process में आपको आपके career की उनुचाईयों तक पहुँचा सकता है जिसके आप real में हगदार है अगले question की तरफ आगे बढ़ते हैं हम लोग तो इसके बाद उनका जो question हो सकता है वो यह हो सकता है कि why did you leave your last job आपने अपनी पिछली job जो है वो क्यों छोड़ी तो इसका बहुत ही जादा smartly आप लोगों को यह जवाब देना है कि sir मैंने वो job इसलिए छोड़ी क्योंकि मैंने कुछ नई skills सीख ली है अब सकता हूँ और कहाँपन मुझे challenging projects मिलेंगे क्योंकि अब मैं उनके लिए तयार हूँ मैं एक ऐसे project के लिए तयार हुज हापर मेरे लिए वो challenging हो और मैं अपनी new skills जो मैंने सीखी है उसे मैं implement कर पाऊँ उससे मैं company को फायदा करवा पाऊं और खुद की मैं growth कर पाऊं तो इस तरीके से एकदम positive way में आप लोगों को सारे answers देने इस तरह के answers नहीं देने कि उस company मुझे salary नहीं जादा मिल रही थी वो company में मेरी जादा growth नहीं हो रही थी इस तरीके से आप लोगों को जवाब नहीं देने है fully positive आप लोगों को जवाब देने है ताकि उसे भी वो positive energy समझ में आए और वो आप लोगों को recruit कर ले इसके बाद आप लोग और भी कुछ चीज़े add कर सकते हो जैसे मुझे new responsibilities चाहिए थी मुझे new environment चाहिए था इस तरीके से positive चीज़े आपको add करनी है तो यह होगे कुछ experience based questions इसके बाद आप technical questions की बात करते है जो हर एक civil engineer के लिए बहुत जादा important होते है सबसे पहला question जो आप लोगों से पूछा जा सकता है वो यह है कि cement consumption for neat cement putting work के लिए कितना होता है मतलब कि जो घोल बनाया जाता है वो कितना use होता है तो उसे आप लोगों को कहना है कि 4.4 kg per square meter में उसका use किया जाता है घोल का अब दूसरा question technical के लिए क्या हो सकते आप लोगों के लिए कि allowable wastage in limit of steel for reconciliation कि reconciliation के लिए जो wastage की limit है वो कितनी है तो आप लोगों को इस चीज के लिए CPWD norms पता होने चाहिए कि उसमें जो है वो control wastage के बारे में पूरी तरह से जानकारी दी गई है वैसे तो CPWD norms में दिया गया है कि 2% wastage वो देता है लेकिन एक billing engineer होने के नाते आप लोगों को ये ध्यान रगना है कि 0% wastage हो जादा wastage आप लोगों को होने नहीं देना है 2% बहुत जादा wastage है अगर एक करूर का project है तो उसका 2% समझी आप लोग 2,00,000 रूपे हो जाता है तो ये बहुत जादा wastage है इतना हमें नहीं होने देना है एक billing engineer होने के नाते हमें उसे control भी करते आना चाहिए तो आप लोगों का जो answer होना चाहिए वो सिर्फ इतना नहीं होना चाहिए कि सर्थ 2% तो हमें पूरा कहना है कि as per CPWD हमें 2% जो है वो wastage जो है हम लोग ले सकते है लेकिन एक billing engineer होने के नाते हम पूरा try करते है कि जो wastage है वो बिलकुल ना हो अब हम अगले सवाल की तरफ बढ़ते है कि जो mode of measurement होता है steel का bar bending schedule का वो किसमिक किया जाता है तो आपको कहना है कि वो running meter में किया जाता है क्योंकि जो steel होता है वो running meter में count किया जाता है लेकिन आप लोग को इसका और एक तरीके से जवाब देना है कि sir measure तो running meter में किया जाता है लेकिन जब हम लोग calculate करते है जब इसका rate निकाला जाता है तो वो kgs में होता है तो जो rate उठाया जाता है वो kgs में लिया जाता है वो किस में जो है उसका measurement किया जाता है सबसे पहले तो जब method of measurement की बात आई तो आप लोगों कहना है कि sir as per IS code 1200 में दिया गया है part 11 में कि running meter में हम लोग skirting का bill measurement करेंगे तो ऐसी आप लोगों को with specification बताना है उन्हें ताकि उन्हें पता रहे कि आपको IS code की भी knowledge है उसी के साथ साथ एक और technical question आप लोगों के लिए वो तयार रखेगे plastering work के जो criteria's है वो कहां दिये गये है कहां से हम लोग जो है उसे refer कर सकते है तो आप लोगों का जवाब होना चाहिए किस आप plastering work का जो criteria है उसे refer कर सकते है IS code 1200 part 12 CPWD में तो इस तरीके से आप लोग जब अपने answers देते रहोगे with specification तो आप लोगों का जो एक impact पढ़ने वाला है वो बहुत जादा अच्छा पढ़ने वाला है तो अब हम अगला question समझते है अगर उसने आप से ये पूछ लिया कि ये बात बताओ कि कितने मीटर का जो बार है उसे हम westage में count नहीं करेंगे steel को तो आप लोगों कहना है कि एक मीटर से जादा का अगर बार है हमारा तो वो westage में consider नहीं हो सकता क्योंकि वो जो सारी चीज वो पूछेगा आपके एक जवाब के बाद उसका जो दूसरा जवाब होगा वो relevant हो सकता है तो आप उसे clear कर लीजे कि सर एक मीटर से अगर जादा होता है तो उसका हम लोग deduction नहीं कर सकते वो westage में count नहीं होगा तो अब अगले सवाल की तरफ बढ़ते हम लोग तो जैसे आप लोगों को पता है कि इससे पहले जो सवाल उन लोगों ने पूछा था वो BBS से था तो लग बग बहुत ज़्यादा possible होता है कि अगला question जो होगा आपको उससे ही related होगा हो सकता है वो आप से ये पूछे कि आप ये बताइए कि जो binding wire लगता है वो कितने quantity में लगता है तो आप लोगों एकदम अच्छे से smile करते हैं जवाब देना है कि सर मेरा जो total quantity आएगी मेरे steel की उसका 1% मुझे binding wire लगेगा 1% भी लगता है तो आप लोगों ये सारी चीज़े जो है वो ध्यान रखनी है तो ये हो गया हमारा BBS related सवाल अब दूसरा सवाल अगर आप से ये पूछा जाए कि cement consumption कितना होगा अगर आप लोग plaster करवाते हो 12 mm थिक का और 1 इस्टू 4 का ratio होता है तो उसका कितना जो है वो quantity निगलेगा हमारे cement का तो आप लोगों को कहना है 5.47 kg per square meter में लगेगा जो कि दिया गया हमारे CPWD norms में हम लोग बार बार specify क्यों कर रहे है चीज़ों को उसे समझे क्योंकि एक billing engineer जो होता है उसे हर चीज़ का specification पता होना चाहिए इसलिए हम लोग इतना specify करके हमारे सारे सवालों के जवाब देंगे तो अगला सवाल थोड़ा related हो सकता है आप लोगों का कि आप से ये पूछा जाए कि allowable जो westage limit है हमारी course aggregate और fine aggregate की वो कितनी है तो आपका जवाब होना चाहिए सर्फ 5% है 5% जो है हमारी allowable westage है किस की course aggregate और हमारे fine aggregate की तो अगला सवाल जो है हमारा वो यह है कि आप ये बताए कि mode of measurement क्या होता है हमारे anti-termite treatment का आप लोग ये समझी हमें जादा से जादा measurement की सवाल होंगे और westage के सवाल होंगे क्योंकि billing engineer काम होता है measurement करना उसका bill बनाना और साती में westage को square meters में लिया जाता है उसी के साथ साथ और एक चीज आप लोग के साथ share करता हो ताकि आप लोग ये as a example दे सके और उन्हें पता हो सके कि आप लोग को चीजे पता है आप experience दो वो ये है कि अगर कोई project होता है जो 25 लाग से कम का होता है तो उसमें जो westage होने चाहिए step by step क्योंकि आप एक billing engineer के interview के लिए जा रहे हो तो आप लोग को अपने आपको prepare किस तरीके से करके जाना है सबसे पहले तो measurement के बारे में ध्यान रखिए mode of measurement जो IS 1200 में दिया गया है उसी के साथ साथ आपको CPWD के norms पता होने चाहिए westage के बारे में reconciliation के बारे में पता होना चाहिए price exclamation के बारे में पता होना चाहिए तो हम bill बनाने के बाद auditor को send करते है वो हमारे क्या check करता है वो mode of measurement चेक करेगा वो सारी चीजे चेक करेगा वो आपके calculations चेक करेगा तो आप लोगों को उस हिसाब से पहले से perfect bill बनाना हो ऐसा ना हो कि auditor के पास गया उसने आपको return किया फिर आप ठीक कर रहे हो फिर वो जा रहा है फिर इसमें लंबा समय time खराब हो जाएगा तो आप लोगों को ये सारी चीजे पहले से पता हो नहीं चाहिए तो मैं ओप कर दो कि आप लोगों को ये सारी चीजे समझ में आई होगी detail में आप लोग note भी कर सकते हो ये सारी जो questions मैंने बताया जो technical questions बताया उसे आप लोगों को बिल्कुल note कर लेना है और इसी तरह की technical videos और भी मैं आप लोग लाता रहोगा तब तक के लिए thank you and goodbye